नवश्कार मैं हूँ सुकृती रोय चैटर जी और बोल्सकाई में अब सभी का स्वागत है आँखें बोलती हैं आपने ये बात तो बहुत लोगों से सुना ही होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि सामुद्रिक शास्त्र में आँखों के बारे में कई ऐसी बाते बताई गई हैं जिने जानकर आप हैरान हो जाएंगे सामुद्रिक शास्त्र में ये माना जाता है कि व्यक्ति की आँखों से उसका स्वभाव जाना जा सकता है इस शास्त्र की रशना रिशी समुद्र ने की थी उनका मानना था कि शरीर के अंग और उनकी बनावट व्यक्ति का व्योभार, स्वभाव और भविश्य बताने में सक्षम है इसी तरह आँखों का रंग भी व्यक्ति की जिन्दगी के राज खोलता है भूरी आँखें लोग अकसर ऐसा कहते हैं कि भूरी आँखों वाले धोके बाज होते हैं लेकिन सामुद्रिक शास्त्र में ऐसा कहा जाता है कि भूरी आँखों वाले लोग बहुत ज़्यादा इमानदार होते हैं ऐसे लोग सुभाव के भी बहुत अच्छे होते हैं सब कुछ हासल किया जा सकता है यह लोग बहुत भावनात्मक भी होते हैं काली आखे काली आखे वाले लोग दिल के सच्चे होते हैं ऐसे लोगों को अक्सर अपने मेहनत पर यकीन होता है यह लोग किसी की बातों में नहीं आते काली आखों वालों का मानना होता है कि जिंदग नीली आखें ऐसी आखों वाले सुभाव से बहुत अडियल किस्म के लोग होते हैं। इनका मानना होता है कि जो इन्होंने कह दिया वही सही है। इन्हें दूसरों की बाते मानना पसंद नहीं होता। इन लोगों को प्यार के संबंदों में अक्सर धोका भी सहना पड़ता है सामुद्रिक शास्त्र में ये कहा जाता है कि नीली आँखों वालों को बहुत सोच समझ कर ही फैसला लेना चाहिए बिना सोच समझे कोई भी फैसला लेने से इन्हें भारी नुक्सान उठाना पड़ता है उमेड करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूये